आप सभी लोगों का स्वागत है एक बार फिर से KJ Classes के यूट्यूब चैनल पर। थंबनेल आपने बिल्कुल सही पढ़ा, अब आपको इंटरेस्ट नहीं देना पड़ेगा। सर किस केस में इंटरेस्ट नहीं देना पड़ेगा? अगर आपके कैश लेजर में बैलेंस है तो आपको इंटरेस्ट नहीं देना पड़ेगा। सर ये कैसे कह रहे हो, हमने तो बहुत बहुत इंटरेस्ट जमा भी कर दिया। भैया अब नहीं करना है। अगर आपको इंटरेस्ट का NOTICE आया है तो आपको मद्रास HIGH COURT की इस जजमेंट को पढ़ना है और इस जजमेंट को पढ़ने के बाद ये चेक करना है कि इस जजमेंट के फैक्ट्स आपके केस से मिलते हैं या नहीं, और अगर इस जजमेंट के फैक्ट्स आपके केस से मिलते हैं तो आपको इंटरेस्ट जमा नहीं करना है। सर क्या जजमेंट है, जरा इस चीज़ को समझिए। ये केस है आयशर मोटर लिमिटेड का, आयशर मोटर लिमिटेड का केस है। इस केस में क्या हुआ, शुरुआती दिनों की बात है, जुलाई सत्रह की, ठीक है ना, जुलाई सत्रह की रिटर्नों की बात है कि जुलाई सत्रह की रिटर्न थी, उन्हें फाइल करना था बीस अगस्त दो हज़ार सत्रह को, ठीक है ना भाई, थ्री भी है, अगले महीने फाइल करना है, लेकिन इन्होंने ये रिटर्न फाइल नहीं करी, ठीक है ना, ये रिटर्न फाइल नहीं करी तो इनकी जो आगे की रिटर्नें थी वो भी फाइल नहीं हुई, ठीक है ना। अब ये रिटर्न क्यों नहीं फाइल करी थी इन्होंने, क्योंकि कुछ एरर आ रही थी इनके ट्रान वन में, ठीक है ना। लेकिन इन्होंने क्या करा था, टैक्स जमा कर दिया था, ठीक है ना, जो इनकी लाइबिलिटी बनती थी वो जमा कर दी थी और वो पैसा पड़ा हुआ था कैश लेजर में। अब यहाँ पर डिपार्टमेंट का कहना यह था कि भाई जो कैश लेजर में पैसा पड़ा हुआ है हम उसे ये नहीं मानेंगे कि ये गवर्नमेंट का पैसा है, तो हम तो इंटरेस्ट लगाएंगे। तो उन्होंने क्या करा, एक इंटरेस्ट का NOTICE भेजा। ज़्यादा अमाउंट का इंटरेस्ट नहीं था, तेईस करोड़ रुपए का इंटरेस्ट था, तेईस करोड़ छिहत्तर लाख रुपए का इंटरेस्ट था। उसका NOTICE भेज दिया कितने महीनों के लिए, पाँच महीनों के लिए, कि भाई जुलाई सत्रह से लेकर दिसंबर सत्रह तक का आपका इतना इंटरेस्ट बनता है और आप उसे जमा करो। अब यहाँ पर जो कंपनी का कहना था, कंपनी का कहना यह था कि भाई देखो ये वाला जो पैसा था, ठीक है ना, ये वाला जो पैसा था हमारे कैश लेजर में पड़ा था, ये P M T zero six से हमने पे कर दिया था, और ये जो अकाउंट है P M T zero six से जो हम पे करते हैं, ये अकाउंट गवर्नमेंट का अकाउंट है जो आरबीआई के पास खुला हुआ है, तो इसका मतलब हमने इस अमाउंट को गवर्नमेंट को पे कर दिया। और सेक्शन उनचास भी ये चीज़ कहता है कि भाई अगर आप कोई टैक्स की पेमेंट कर देते हो तो वो आपके कैश लेजर में चली जाएगी। और सेक्शन उनचास सिक्स इस चीज़ को कहता है कि अगर आपके इलेक्ट्रॉनिक कैश लेजर में कोई बैलेंस बच गया तो वो आपको सिर्फ और सिर्फ रिफंड के माध्यम से मिलेगा। तो यहाँ पर असेसी ये कहना चाह रहा है कि भाई जब मैंने पेमेंट कर दी कैश लेजर में तो इसका मतलब मैंने गवर्नमेंट को टैक्स की पेमेंट कर दी, तो इस वाले केस में मेरे ऊपर इंटरेस्ट ना लगाओ, इस वाले केस में मेरे ऊपर इंटरेस्ट मत लगाओ, क्योंकि अगर मेरे कैश लेजर में कोई बैलेंस रह जाता है तो तुम रिकवरी करते समय वो पैसा ठीक है ना, मेरे कैश लेजर से निकाल लेते हो। तो इसका मतलब अगर मैं कैश लेजर को, अगर मैं कैश लेजर में कोई पैसा डाल देता हूँ तो इसे गवर्नमेंट की पेमेंट मानी जानी चाहिए और उस पर सेक्शन 50 का इंटरेस्ट नहीं लगना चाहिए। तो भाई HIGH COURT ने भी इस चीज़ को माना कि हाँ भाई बिल्कुल सही बात है कि अगर कोई व्यक्ति कैश लेजर में पैसा जमा कर रहा है तो इसका मतलब उसने गवर्नमेंट को टैक्स जमा कर दिया, तो आप उस केस में इंटरेस्ट ना लगाओ। अब यहाँ पर सीखने वाली क्या बात है, अब यहाँ पर सीखने वाली ये बात है कि अगर आपको, ठीक है ना, अगर आपको इंटरेस्ट का NOTICE आया हुआ है तो आप चेक कर लें कि भाई उस पीरियड के अंदर आपके कैश लेजर में बैलेंस था या नहीं था, और अगर आपके कैश लेजर में बैलेंस था तो उस केस में आपको इंटरेस्ट नहीं लगेगा। तो यहाँ पर हो क्या रहा है कि जितने का टैक्स अमाउंट है उसका उतना ही इंटरेस्ट लग रहा है, ठीक है, पाँच पाँच सालों का, छः छः सालों का, कई केस में उससे ज़्यादा भी लग रहा है। तो यहाँ पर इंटरेस्ट का बर्डन बहुत ज़्यादा है। तो ये वाली जो जजमेंट है, ये वाली जो जजमेंट है ये आपको रिलैक्स दे सकती है, ठीक है ना, क्योंकि यहाँ पर HIGH COURT ने बोला कि अगर किसी व्यक्ति ने कैश लेजर से पेमेंट कर दिया तो ये मान लिया जाएगा, ये मान लिया जाएगा कि भाई टैक्स पेयर ने लायबिलिटी डिस्चार्ज कर दी है, गवर्नमेंट को पेमेंट कर दिया, कितने अमाउंट तक, जितने अमाउंट का बैलेंस उसके कैश लेजर में है, ठीक है ना। तो ये सारी चीज़ें हम अपने Arjun Batch में करा रहे हैं, ठीक है ना, ये सारी चीज़ें हम अपने Arjun Batch में करा रहे हैं। अगर किसी ने अभी तक Arjun Batch को ज्वाइन नहीं करा है तो फटाफट से ज्वाइन कर लीजिए। और सर ये वाली सारी चीज़ें हमारा जो जनवरी मंथ का एडिशन आने वाला है, फरवरी मंथ का एडिशन आने वाला है, ठीक है ना, उसके अंदर भी कवर अप करेंगे, ठीक है, बजट की सारी बातें कवर अप करेंगे। सेक्शन 43 बी की जो नई क्लोज एच क्लोज आई है उसे कवर अप कर रखा है। तो अगर किसी ने अभी तक मैगजीन नहीं ली है या मैगजीन एक्सपायर हो रखी है तो रिन्यू करा ले, ये वाला बजट एडिशन आपके लिए बढ़िया होने वाला है। और अगर किसी ने Arjun Batch नहीं ले रखा है तो फटाफट से अपने आप को Arjun Batch में एनरोल करा ले। और हाँ, हमारा 17 फरवरी से शुरू हो रहा है एकलव्य बैच, इनकम टैक्स का एकलव्य बैच, सैटरडे और संडे शाम को 7 से 9 बजे तक क्लास करेंगे। तो एकलव्य बैच में भी अगर किसी को Balance Sheet फाइनलाइजेशन करना सीखना है, TDS की रिटर्न सीखना है, ITR फाइलिंग सीखना है, तो वो सारी चीज़ें आप हमारे एकलव्य बैच में सीख सकते हो। वीडियो कैसी लगी मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर बताओ और हमारे ऐप को डाउनलोड करके फटाफट से अपनी नॉलेज को एनहेंस करो। इस वीडियो को देखने के लिए आपका दिल से धन्यवाद। Thank you for watching.